Hello friends, easy to cook में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं healthy Egg Roll की रेसिपी। ये रेसिपी आप आसानी से घर में बना सकते हैं और इसमें काफ़ी कम इंग्रेडिएंट्स लगते हैं। तो चलिए बनाते हैं Egg Roll की रेसिपी। तो Egg Roll बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है लगभग डेढ़ कप Maida. इसमें हम डाल देंगे ये आधा कप आटा। आटा मैं इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि मुझे Egg Roll healthy बनाना है। आप चाहें तो आप आटा स्किप कर सकते हैं। अब इसमें आप डालें स्वाद अनुसार नमक और ये लगभग एक चम्मच रिफाइन ऑयल। सारे इंग्रेडिएंट्स को एक बार ड्राई मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह से। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक डो बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने पानी डाल दिया है। अब इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। जो डो आपका बनेगा वो सॉफ्ट होना चाहिए, ज़्यादा हार्ड डो आप ना बनाएं। तो ये देखिए यहाँ पर ये डो बन गया है। ये देखिए ये यहाँ पर ऐसे सॉफ्ट है। तो इसे हम ढक के लगभग 10 से 15 मिनट छोड़ देते हैं। तो 10 मिनट हो चुके हैं। अब इसकी हम रोटी के साइज़ के लोए बना लेंगे। तो ये देखिए, तो जिस तरह से आप रोटी को बेलते हैं बस सेम प्रोसेस से आपको इसे बेलना है। तो ये देखिए यहाँ पर ये लोए तैयार है। इसमें हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और इसे हम नॉर्मल प्रोसेस से बेल देंगे। तो बस यहाँ पर मैंने ये थोड़ा सा सूखा आटा लगाया। अब इसे हम गोल गोल करके बेल लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर ये आसानी से आप बेल सकते हैं। तो आटा आप जितना सॉफ्ट गूंदेंगे उतनी आसानी से आप इसकी जो रोटी है ये आप बना सकते हैं। तो बस इस तरह से आप इसे बेल लीजिए। एक तरफ और आटा लगाएं। अगर आप पहली बार इसे बना रहे हैं तो दोनों तरफ अच्छी तरह से आटा लगा लें और इसे अच्छी तरह से गूंद लें। ये देखिए इस तरह से। तो बस ये जो बेस है जो रोल का वो अब तैयार हो गया है। ये देखिए ये मैंने बहुत ही पतली बेली है इसे, मैं आपको दिखा रही हूँ, थोड़ा पतला ही बेलें। तो बस अब इस रोटी को हम सेक लेंगे। इसे आपको पूरी तरह से नहीं सेकना है, आप इसे 70% तक ही सेकें। तो ये देखिए एक तरफ ये हो गया है। अब दूसरी तरफ भी हम इसे थोड़ा सा सेक लेते हैं। बाकी हम जब रोल बनाएंगे उस टाइम पे हम इसे अच्छी तरह से ऑयल में सेक लेंगे। तो बस यहाँ पर ये जो बेस है ये तैयार हो गई है। अब हम चलते हैं रोल बनाने के प्रोसेस में। तो रोल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 5 अंडा। इससे मैं लगभग 4 रोल बना सकती हूँ। तो बस अंडे में डालें आप स्वाद अनुसार नमक और इसे फेंट लें अच्छी तरह से। बस इसे इसमें आप बस नमक ही डालें, इसके अलावा इसमें और कुछ नहीं चाहिए। तो यहाँ पर इसे मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है।
तो ये जो बैटर है अब ये तैयार है, यानी कि जो अंडे का जो बैटर है वो तैयार है। अब एक पैन में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। जब तेल गरम हो जाए तो इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके जो अंडा हमने फेंट के रखा था उसको हम इसमें डाल देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हम ये अंडा को डाल देते हैं इसमें। तो मुझे चार रोल बनाने हैं तो मैं उसी हिसाब से अंडे को डिवाइड कर रही हूँ। इसे थोड़ा सा स्प्रेड कर लें पैन में इस तरह से। इसे आप धीमी आंच पे ही पकाएं वरना अंडा जो है वह जल जाएगा। तो जब ये आधा पक जाए तो इस पे ये जो रोटी हमने बनाई थी इसको आप इस तरह से प्लेस कर दें उसके ऊपर और इसे थोड़ा सा प्रेस कर दें ताकि रोटी और अंडा जो है वो आपस में चिपक जाए। अब रोटी का जो ऊपरी वाला भाग है उसके ऊपर आप इस तरह से तेल लगा दें। अब इसे हम धीरे धीरे करके पलट लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो दूसरी तरफ जो है उसे भी हम एक मिनट के लिए सेक लेते हैं अच्छी तरह से। तो अब ये बेस जो है ये बिल्कुल तैयार है। अब इसमें हम स्टफिंग डालेंगे। तो स्टफिंग के लिए पहले आप इसमें टोमेटो केचप या tomato sauce जो भी आपके पास है वो इसे पूरी तरह से इस तरह से स्प्रेड कर ले आप बेस के ऊपर। अब यहाँ पर मैं बहुत ही सिंपल स्टफिंग डाल रही हूँ। तो स्टफिंग में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ खीरा यानी कि cucumber, इसे मैंने इस तरह से लंबा लंबा काट के रखा है। इसके साथ ही मैं इसमें डालूंगी प्याज। आपको जिस तरह का स्टफिंग पसंद है आप इसके अंदर वो डाल सकते हैं, लेकिन ये बहुत ही सिंपल वाली स्टफिंग है और हेल्दी भी है। अब इसमें थोड़ा सा हम इसमें नमक डालेंगे। ये मैं काला नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ, इससे इसका टेस्ट अच्छा आता है। थोड़ा सा मिर्ची डाल दिया हमने और हल्का सा नींबू को निचोड़ लेंगे। अब इसे अगर आपको फोल्ड करना, इसी तरह से इसे फोल्ड कर लें। ये बहुत ही सिंपल तरीका है फोल्ड करने का। और अगर आपके पास कोई और पेपर नहीं है तो टिश्यू पेपर में ही इसे रैप कर ले और नीचे से इस तरह से प्रेस करके रख लें। तो बस ये आपका जो रोल है वो बिल्कुल तैयार हो गया है। सेम प्रोसेस से आप बाकी के रोल्स भी बना लें। तो फ्रेंड्स, अगर आज आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में अपने एक्सपीरियंसेस बताएं। अगर आज आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें, इससे आपको मेरे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद।